नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। क्या आप लोग बहुत सारी परेशानियों से जूझ रहे हैं? क्या आपके जीवन में सुख नहीं है? क्या आपकी पत्नी आपका नहीं सुनती है? या पति आपको उतना प्यार नहीं करते हैं जितना कि आप उन्हें करती है? क्या आपके प्रेमी या प्रेमिका आपसे हमेशा नाराज रहते हैं, बहुत जिद करते हैं, अड़ जाते हैं कि आपकी बातें नहीं मानेंगे? क्या ये सारी प्रॉब्लम्स आप फेस करते हैं? ऑफिस में आपका बॉस आप पे चिल्लाता है तो क्या आपकी सासू माँ आपके बारे में बुरा सोचती है? क्या आपके बच्चे आपकी बातें नहीं सुनते हैं? आपको लगता है कि वो गलत राह पे जा रहे हैं, आप उन्हें रोकने की कोशिश करती है पर वो आपकी नहीं मान रहे हैं। क्या आपके पति आपकी नहीं सुनते हैं? तो चलिए इन सब समस्याओं का समाधान लेकर मैं आई हूँ आपके पास। आज आपको मैं एक ऐसा अचूक उपाय बताऊंगी जिसको करने से आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएगी। अगर आपको ऐसे लगता है कि आपके प्रेमी या प्रेमिका आपकी बातें नहीं मान रहे हैं, बहुत ज़िद्दी है, गुस्से वाले हैं, बहुत अड़ियल है, या फिर उनका किसी और के साथ कुछ अफेयर वगैरह चल रहा है, अगर आपको वो चीट कर रहे हैं, आपको ऐसे लगता है, तो घबराइए नहीं, आप उन्हें वापस पा सकते हैं। बस एक सरल उपाय है, उसके लिए मैं आपको बताऊंगी आपको क्या करना है। आपको चाहिए रोज़, जी हाँ, लाल गुलाब। गुलाब बहुत पवित्र होता है, ये देवी देवताओं पर भी चढ़ाया जाता है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि इसके उपाय से आप अपना खोया हुआ प्यार पा सकते हैं, खोया हुआ साथी पा सकते हैं। तो इसका उपाय आपको करना है। तो दोस्तों, सुबह जल्दी उठकर भोर के टाइम पर आपको 6 बजे इन गुलाब की 7 पंखुड़ियाँ लेना है। जैसे कि ये एक पंखुड़ी अभी मैंने ली, इस पर आप लिखेंगे अपने प्रेमी या प्रेमिका का नाम, जैसे कि राम, और आप एक एज लिखेंगे उन पर, लिखेंगे 32, ठीक है। अपना नाम लिखेंगे दूसरी पंखुड़ी पर, अपनी एज लिखेंगे। इस तरीके से आपको 7 पंखुड़ियाँ इकट्ठी करने की है। देखिए, तो उन 7 पंखुड़ियों पर आपको एक मंत्र उच्चारण करना है। वो मंत्र उच्चारण करने के बाद आपको ये पंखुड़ियाँ अपने तकिए के नीचे रखकर सोना है और आपको इमेजिन भी करना है कि वो प्रेमी या प्रेमिका आपके साथ है, आपके पास है, आपके नज़दीक है। बस ये 7 दिन तक आप ये उपाय कीजिए, फिर देखिए कैसे इस असरदार उपाय से आपका रूठा हुआ प्यार, आपके बिगड़े हुए रिश्ते सब सफल हो जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा।
अगर आपको ये उपाय करते वक्त किसी भी तरह की परेशानी हो रही है तो पूरी विधि की जानकारी आप पा सकती हैं, जो आपको किसी भी वक्त 24 घंटे आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, आप या व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। वैसे जिस मंत्र की मैं बात कर रही हूँ वो मंत्र राशि, गोत्र, जन्म स्थान और नाम से रिलेटेड होते हैं। जैसे हमने इस पर नाम लिखा राम और सीता, ये सबके नाम तो नहीं होते हैं। तो जिस तरीके का नाम है, जो राशि में आप पैदा हुए हैं, जो गोत्र है आपका, उसी सबको मिक्स करके रिलेट करके ही आपको एक मंत्र दिया जाएगा, जिसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको इस विधि से फ़ायदा ज़रूर होगा, आपका रूठा हुआ प्यार आपके पास ज़रूर वापस आएगा और आपका जीवन मंगलमय हो, खुशहाल हो, समृद्धि से फुल हो। इसी की कामना करते हुए मैं आपसे विदा लेती हूँ। जय माता दी।